अकसर अपने बॉलिवूड इंडस्री में ये देखा है कि जब भी कोई अक्टरस अपने पार्टनर से शादी करती है तो वो उनकी दौलत चोहरत दे कर उन्हें अपना हमसफर बनाती है और खुब पैसो की मालकिन बन जाती है लेकिन दोस्तों सिर्फ बॉलिवूड की अक्ट शर्मन जोशी ने अक्टर प्रेम चोपड़ा के खुबसूरत बेटी प्रेणा चोपड़ा से शादी कर उनके घर के जमाई बने आपको बता दें शर्मन जोशी सिर्फ और सिर्फ प्रेम चोपड़ा की दौलत शोहरत देखकर उनके घर के जमाई बने है क्योंकि प्रेम चो नोने भी सोहा अले खान से दौलत शोहरत के लिए शादी की है क्योंकि जहां सोहा बॉलिवूड के इतनी दमदार अक्टरस हैं तो वही सैफ अले खान के पास भी खुब पैसे और रुटबा है इसलिए कुनाल सोहा के घर के जमाई पैसों के लिए बने हैं नमबर थरी आयूश शर्मा भले ही आयूश शर्मा लाइम लाइट में आज नए नए आए हैं लेकिन सल्मान खान तो पहले सही इतने बड़े सूपर स्टार है इसलिए उनके पास करोणों की दौलत है बस यही सब देखकर आयूश ने उनकी बहन अरपिता खान से पैसों के लिए शादी की है और सल्मान खान के जीजा और उनके घर के जमाई दौलत शोहरत के लिए बने हैं अक्षे कुमार आक्टर राजश खन्ना और डिंपल कपाडिया के जमाई बने बौलिवूट के एक्शन किंग अक्षे कुमार ने भी दौलत शोहरत के लिए टौिंकल खन्ना से शादी की है क्योंकि राजश खन्ना ने कई सारी फिल्मों में काम कर करोणों रुपे कमाए हैं तो वहीं टौिंकल भी बौलिवूट की लोग प्री आक्टरिस बनी इसलिए उनके पास पैसे दौलत शोहरत ज्यादा होने की बज़े से अक्षे उनके घर के जमाई बने नमबर फाइव विकी कोशल धसकी आपको मालूम है कि विकी कोशल कैटरिना कैफ से शादी करने वाले हैं और उनके घर के जमाई बनने वाले हैं वो भी सिर्फ और सिर्फ दौलत चोहरत के लिए तो कि कैटरिना ने अब तक 50 से जादा फिल्मों में काम कर खुब पैसे कमाई हैं और उनके पैसों को देखकर विकी कोशल उनके घर के जमाई बनने जा रहे हैं तो दोस्तों आप क्या कहना चाहेंगे इन अभी नेताओं के बारे में आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ यह सी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें